हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। Class-12 chemistry NCERT chapter 9 start हो चुका है और इस चैप्टर का नाम है उपसहसंयोजी रसायन कार्बधात्विक यौगिक। तो इस चैप्टर में आज का टॉपिक है द्विक लवण और संकुल लवण या उपसहसंयोजी यौगिक कहते हैं। ठीक है, द्विक लवण का दूसरा नाम है संकुल यौगिक। क्वेश्चन कैसे आता है? द्विक लवण और संकुल लवण में अंतर। क्या क्वेश्चन आता है? द्विक लवण और संकुल लवण में अंतर। या कभी-कभी दो नंबर में ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, द्विक लवण और संकुल लवण को समझाइए। संकुल लवण को संकुल यौगिक भी कहते हैं या उपसहसंयोजी यौगिक भी कहते हैं, इतना ध्यान रखें आप लोग। ठीक है, तो यदि क्वेश्चन आ जाए कि द्विक लवण या संकुल लवण किसे कहते हैं समझाइए, तो भी मैं आज यहाँ पर कंप्लीट करा दूंगा। द्विक लवण और संकुल लवण में अंतर, वो भी चीज क्लियर कर देंगे। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। पहला द्विक लवण देखेंगे, इसके बाद हम संकुल लवण। जो द्विक लवण होते हैं प्यारे बच्चों, इनका अस्तित्व केवल क्रिस्टलीय अवस्था में ही रहते हैं। मतलब जब तक क्रिस्टल की अवस्था में रहते हैं तब इनका अस्तित्व होता है। जैसे इनको हम पानी में डाल देते हैं तो इनका अस्तित्व समाप्त हो जाता है, अपने यौगिक में टूट जाते हैं। कुल मिलाकर के द्विक लवण ऐसे आणविक यौगिक होते हैं जो जल में घोलने पर या किसी विलायक में घोलने पर अपने अस्तित्व को खो देते हैं। ठीक है, समझ गए? मेन परिभाषा समझे, मेन टॉपिक को समझे, मेन चीज अपने माइंड में आ, मतलब एक प्रकार से सेट करें कि द्विक लवण क्या है। द्विक लवण ऐसे आणविक यौगिक है प्यारे बच्चों जो कि जल या किसी विलायक में घोलने पर अपना अस्तित्व खो देते हैं, उसे हम कहते हैं द्विक लवण। ठीक है, यानी अपने आयनिक परमाणुओं में टूट जाते हैं, अपने यौगिकों में टूट, अभी अभी यौगिकों में टूट जाते हैं। ठीक है, जैसे प्यारे बच्चों हम लेते हैं कार्नेलाइट। कार्नेलाइट यदि ले लेते हैं तो कार्नेलाइट का सूत्र होता है K C L M G C L two into six H two O. इसको जब हम किसी जल में मिलाते हैं तो ये के सी एल में टूट जाए, M G C L two और सिक्स एच टू ओ, मतलब इसके सारे के सारे अणु टूट जाते हैं। तो इनका अस्तित्व केवल क्रिस्टलीय क्रिस्टलीय अवस्था में ही रहता है। जैसे ही इन्हें जल में या किसी अन्य विलायक में घोला जाता है तो ये अवयवी यौगिक के रूप में टूट जाते हैं और इस प्रकार द्विक लवण विलयन में अपनी पहचान खो देते हैं। यानी जो भी द्विक लवण होते हैं वो जल में या किसी विलयन में अपनी पहचान खो देते हैं। तो द्विक लवण तो आप समझ ही गए कि ऐसे यौगिक जो जल या किसी विलायक में अपनी पहचान खो देते हैं द्विक लवण कहलाते हैं प्यारे बच्चों। और संकुल यौगिक या संकुल लवण की बात करें तो ऐसे आणविक यौगिक होते हैं जो जल या किसी अन्य विलायक में अपनी पहचान नहीं खोते। जैसे यहां पर पोटेशियम हेक्सासाइनोफेरेट, यहां पर प्यारे बच्चों सेकेंड होगा, टू पॉजिटिव में अपना सिक्स घटेगा। तो यहां पर हम आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर फिर आपको बताएंगे। अभी इसका नाम जो है पोटेशियम हेक्सासाइनोफेरेट। बिल्कुल आप चिंता ना करें, आगे चलकर आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर तो मैं आपसे वादा करता हूं कि आपसे बनेगी, गारंटेड है। बस आप लोग समझने की कोशिश करेंगे, क्रम क्रम से मैं आपको वीडियो प्रोवाइड कराऊंगा।
आप चाहेंगे तो आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर का एक ही वीडियो ला दूंगा, या आप चाहेंगे तो आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर का एक दो वीडियो ला दूंगा, ताकि पार्ट बाय पार्ट आप लोग समझ सको। ठीक है, तो संकुल यौगिक ऐसे आणविक यौगिक होते हैं जो जलीय विलयन यानी जल में उसे हम घोलें तो वो टूटे नहीं, वो अपनी मूल जो यौगिक है उसी अवस्था में रहे। ठीक है, चलिए अब मेन हमारा डिफरेंस है प्यारे बच्चों कि द्विक लवण और संकुल लवण में अंतर, तो इसे आपको बारीकी से तैयार करना है। पहला है द्विक लवणों में सामान्यतः दो सरल लवण समान आणविक अनुपात में होते हैं, मतलब इनका अनुपात फिक्स होता है। जैसे हमने कार्नेलाइट देखा प्यारे बच्चों, ये तो फिट करी है K two S O four L two S O four का, ये फिट करी है प्यारे बच्चों, क्या फिट करी, फिट करी K two S O four L two S O four का whole thrice into twenty four H two O fit करी है। तो इनका जो आ, मूल यौगिक होता है इनका एक रेशियो फिक्स होता है, लेकिन संकुल लवण में ऐसा नहीं है, इनका आणविक अनुपात फिक्स हो भी सकता है और फिक्स नहीं भी हो सकता, ये दोनों चीज होता है। तो द्विक लवण यौगिक जो होते हैं तो इनके जो समान लवण होते हैं प्यारे बच्चों, समान आणविक जो अनुपात होता है वो फिक्स होता है, ठीक है, लेकिन इसमें ऐसा नहीं होता। सरल लवण जिनके संकुल यौगिक बनते हैं समान आणविक अनुपात में भी हो सकते हैं और नहीं भी हो सकते, ठीक। ये ये केवल क्रिस्टलीय अवस्था में पाए जाते हैं, मतलब द्रवित अवस्था में नहीं पाए जाएंगे, क्योंकि प्यारे बच्चों जब इसे विलायक में मिलाएंगे या किसी द्रव में मिलाएंगे तो अपनी पहचान को खो देते हैं। लेकिन जो संकुल लवण है वो ऐसा नहीं है, क्रिस्टल अवस्था में पाए जाते हैं और विलायक मतलब किसी विलायक में घोलने पर विलयन के अवस्था में भी पाए जाते हैं, ठीक। अगला, ये आयनिक यौगिक होते हैं, ये आयनिक हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते, मतलब संकुल लवण में दोनों प्रवृत्ति, आयनिक यौगिक भी हो सकते हैं और आयनिक यौगिक नहीं भी हो सकते। अगला, जलीय विलयन में ये हमेशा मूल आयनों में वियोजित हो जाते हैं। जैसे ही हम किसी विलायक या जलीय विलयन में इसे हम मिलाते हैं प्यारे बच्चों, तो ये अपने जिन जिन से मिलकर बना होता है। जैसे मैंने कहा कार्नेलाइट है, पोटेशियम क्लोराइड से बना है, मैग्नीशियम क्लोराइड से बना है, पानी से बना है। तो जब ये जलीय विलयन में इसको मिलाते हैं तो अपने आयन में टूट जाता है, ठीक है। लेकिन यदि संकुल यौगिकों की बात करें, संकुल लवण की बात करें, तो ये प्यारे बच्चों संकुल विलयन में वियोजित हो जाते हैं तो एक जटिल आयन प्राप्त होता है। मतलब ये अपने मूल आयनों में तो वियोजित हो जाते हैं, लेकिन जब भी ये वियोजित होकर टूटते हैं तो एक जटिल आयन मिलता है। द्विक लवणों के गुण मूल यौगिकों के ही समान होता है। द्विक लवणों के गुण कैसे होता है? तो मूल यौगिक के समान होता है, जबकि जटिल यौगिकों के गुण मूल सरल यौगिकों से काफी भिन्न होता है, मतलब अलग होता है। द्विक लवण में धातु आयन की समान संयोजकता होती है, जबकि संकुल में धातु आयन की समान संयोजकता के साथ साथ विशिष्ट समन्वयन संख्या भी होती है। तो आपको तीन या चार अंतर याद करना है, ज्यादा मैं नहीं कहूंगा, चार अंतर याद कर लो, ठीक है। तीन या चार अंक का क्वेश्चन पूछा जाएगा इस चैप्टर से, तो चार अंतर आपको तैयार करना है। तो स्क्रीनशॉट ले लें डिफरेंस का प्यारे बच्चों, ये रहा स्क्रीनशॉट आपको लेना है, ठीक है, और नोट डाउन भी करना है। यदि आपको नोट्स लेना है तो छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास पर कंटेक्ट कर सकते हैं, छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास। बहुत लो कॉस्ट पर आपको नोट्स प्रोवाइड कराया जाता है, प्रॉपर रूप से हैंड रिटन नोट्स आप पाएंगे, जैसा कि आप मैं यहाँ पर देख पा रहे हैं और जैसे मैं आपको प्रोवाइड कराता हूँ।
इसका परिभाषा लिखना है द्विक लवण, तो द्विक लवण का परिभाषा लिख लें, एग्जाम्पल्स लिख लें, और संकुल लवण या संकुल यौगिक। तो इस प्रकार से प्यारे बच्चों आज का वीडियो होता है कंप्लीट। छोटा सा वीडियो है और लेकिन आपको छोटे से वीडियो में एक क्वेश्चन आपको करा दिया गया है और आप लोग प्रॉपर रूप से तैयार करते रहें, अच्छे से मेहनत करें। आपका एग्जाम जितना भी पास आ जाए प्यारे बच्चों, लेकिन आप यदि मेहनत करते रहेंगे कोई कठिनाई नहीं होगी और आसानी से आप एग्जाम दे पाएंगे। और आज के वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।